आप सब लोगों की इतनी बारी प्रेजन्स को देखते हुए, हम आप सब का बहुत बहुत शुक्रिया करते हैं। आप सब करते हैं। आप सब करते हैं। आप सब करते हैं। महीं पे हैं। मजबूर किया जा रहा है, जबकि जब भी कोई सब्स्टैंट्यू, ओफिशेटिंग केपैस्टी में कोई भी प्रमोशन की गई। उस सब में विजलन्स क्लेरंस ली जाती है, आप सब को पता है। मंतली बेसिस पे जो उनको फिक्स ट्रेवल एलाउंस दिया जाता है, उसके लिए सरकार ने कोई भी कारगर कदम नहीं लिया। उसकी एन्यांस्पेंट को लेके सरकार इंडिफरेंट है। तीन सो पैसेट दिन काम भी करता रहेगा और उफ तक नहीं करेगा। हमारा फर्स बनता है बिइंग इंजिनर्स, बिइंग एंप्लोईज कॉणिशन कमिटी उन सब की आवाज जो है बनके हमने गवर्मेंट को बार बार इस चीज के ओपर सेंस्टाइज किया। दूसरा में आपके मादियम से एक और एहम मुदा हमारे टेक्निशन जो 1998 के अपॉइंटिड है उनकी आज तक एक भी डीपीसी नहीं हुई। सिर्फ कमिटी पे कमिटी कमिटी पे कमिटी बनाई जाती है। आज भी जो हमारा Power Development Department जिसको Corporations में डिवाइड करके उसको तक्सीम करके आज उसके इतने हिसे किये गए हैं उन सभी Corporations में कोई भी रिफॉर्म जो है Employees के Point of View से कोई भी नहीं किया जा रहा है। अभी हम सब इस मामले में Ingenious Day 15 September जो पूरे वर्ल में बनाया जाता है। उसको उस दिन हम काले बैज़ेस पहन के सारे Employees Power Development Department के एक्रोश जमू और कश्मीर जो है उस दिन प्रोटेस्ट करेंगे काले बैज़ेस वेर करेंगे Against the Continuous Insensitive Cold Shoulder Approach of the Union Territory Administration Democratic Means में जो भी Available Options है हम वो यूज़ करेंगे और आने वाली दो तारीक को 2 October को जिस दिन गांदी जी के Principles में चलते हुए किसी भी तरह से किसी को परिशानी में न डालते हुए अपने सिदान्त को मजबूत करने के लिए अपने निच्चे को मजबूत करने के लिए और इस पाइट को आगे बढ़ाते हुए दो तारीक को जो है हमारा एक मार्च भी होगा जो जम्हू के Press Club से होते हुए सत्वारी चोग तक गांदी चोग पे वो कल्मनेट होगा पूरे कोविड प्रोटोकॉल्स को फॉलो करने के लिए उसमें जो है सारे कदम उठाए जाएंगे मैं सरकार को फिर भी यहां से एक बारी फिर से अपील करता हूँ कि जो हमने इशूस पॉइंट आउट की हैं टाइम टो टाइम उनको सेंस्टिव तरीके से लिया जाए आप देख रहे हैं जो शोर्ट करियर प्रोग्रेशन गैजटेड पुलीस पर्सनल्स गैजटेड के एस और आईस ओफिसर्स को अविलेबल है वो सेम शोर्ट करियर प्रोग्रेशन का हमारे कैबिन ने 2018 में अप्रूवल देके भी उसका SRO जो है इंजिनियर्स के फेवर में रिलीज नहीं किया गया हमारे डेली वेजर्स आज भी दुकी हैं हमारे जो एंप्लोईज हैं वो सब इस टाइम पे बहुत दुकी हैं पिर भी हमने जो है पावर सप्लाई में कोई भी किसिन की बादा आने नहीं दी आपने देखा है लास्ट कुछ सालू से पावर सेनेरियों भी काफी इंप्रूव हुआ है इसके पीछे जो है बहुत ही कड़ी मशकत 400 जूनियर इंजिनियर्स की वेकंसी अभी भी पावर डिवलोप्मेंट में खाली हैं एक जूनियर इंजिनियर्स जो है पाँच-पाँच फीडर चला रहा है 24 गंटा आप बताईए आपके पास एक जूनियर इंजिनियर्स का नंबर है जिसको आप 24 गंटा कभी भी फोन की कीजिए विकाज उसके पास कोई रिप्लेस्मेंट नहीं है उसको आठ गंटे की शिफ्ट नहीं है लेकिन उसको तीस रुपे पूरे महीने में फिक्स ट्रेवल एलाउंस दिया जाता है कि वो पूरे फील्ड की निगरानी भी करें पावर भी चलाए और डेली वेजर का भी द काफी अक्रोश में है और मैं आप सब के माधियम से अपील एल्जी साहब तक पहुंचाना चाहता हूं कि किर्पे करे करके बावर एंप्लोईज और इंजिनेस कॉडिनेशन कमीटी को मिलने का मोका दीजिए पिछले एक साल से हम मिलने की कोशिश कर रहे हैं बार-बार एप किमते समय आपने निकाला थैंक्यों